ओम शांति। तीव्र पुरुषार्थ की इस श्रृंखला में कल हमने डबल लाइट फरिश्ता स्थिति को कैसे प्राप्त करें, वो अव्यक्त बाप दादा के महावाक्यों को समझा। आज डबल लाइट कैसे बने, ये बाबा हम बच्चों से क्या चाहते हैं, क्या श्रीमत है, वो देखते हैं। तो पहली पॉइंट है, डबल लाइट अर्थात आत्मिक स्वरूप में स्थित होने से हल्कापन। जैसे ही आत्मिक स्वरूप में स्थित हो जाते, सभी आत्मिक स्वरूप में स्थित होके बैठे, कहे हाँ जी बाबा। तो आत्मिक स्वरूप में स्थित होने से देह देह की दुनिया की बातों से डिटैच होते ही हल्कापन अनुभव होता है ना। तो ऐसे डबल लाइट को ही फरिश्ता कहा जाता है। डबल लाइट अर्थात सदा उड़ती कला का अनुभव करने वाले। बाबा की याद में, आत्मिक स्मृति में उड़ना, ये डबल लाइट है। सभी उड़ रहे हैं ना बाबा की यादों में, हल्के होकर, जो समझते हैं हम उड़ उड़ रहे हैं बाबा की यादों में, उसके स्नेह में। सेकंड में परम धाम पहुंच जाओ, सेकंड में सूक्ष्म वतन पहुंच जाओ, माना क्या उड़ना। तो जो समझते हैं हम उड़ रहे हैं बाबा की याद में, हाथ ऊपर करें। अच्छा, दूसरी पॉइंट है, डबल जिम्मेवारी होते भी डबल लाइट रहो। डबल लाइट रहने से लौकिक जिम्मेवारी कभी थकाएगी नहीं, क्योंकि ट्रस्टी हो। ट्रस्टी को क्या थकावट? मैं और मेरा आया तो वहाँ पे थकावट होती है। सब बाबा का है, मैं केवल निमित्त मात्र हूँ। तो ट्रस्टी स्थिति जहाँ आ गई, ट्रस्टीपन जहाँ आ गया, वहाँ पे हल्कापन ऑटोमेटिकली आ जाता है। तो जिम्मेवारियों से भागना नहीं है, परंतु जिम्मेवारियाँ संभालते हुए बाबा के छत्र छाया में, करण करावनहार बाबा है और हम उसके डायरेक्शन पर, श्रीमत पर चलकर कर रहे हैं। माना ट्रस्टी हो गए तो ट्रस्टी को थकावट नहीं होती। अपनी गृहस्थी, अपनी प्रवृत्ति समझेंगे तो बोझ है। तो आज विशेष अंडरलाइन, मेरी गृहस्थी है, मेरा परिवार है, मेरी जिम्मेवारी है, ये समझे तो थकावट होगी। थकावट मुक्त होना है ना सभी को, रिफ्रेश रहना है ना। तो फ्रेश रहने के लिए, थकावट मुक्त रहने के लिए सदा ये स्मृति रहे कि सब कुछ बाबा का है और मैं केवल न्यारा बनकर संभाल रहा हूँ। अपना है ही नहीं तो बोझ किस बात का। सब बाबा को दे दिया, जो समझते हमने बाबा को दे दिया, सब हाथ ऊपर करे।
अच्छा। बिल्कुल न्यारे और प्यारे बालक सो मालिक। छोटा बच्चा कितना फ्रैंकली इनोसेंटली मुस्कुराता है, क्योंकि कुछ उसके ऊपर बोझ नहीं। तो हम भी बाबा को दे देते अपने पिता को, माना क्या हो गए बोझ मुक्त। तो बालक सो मालिक, भले बालक है परंतु अधिकार रखेगा हर एक चीज़ के लिए। तो हम भी बाबा के पास ऐसे अधिकार रखते हैं ना, तो है ना सभी बालक सो मालिक। कहे हाँ जी बाबा। अपनी सब जिम्मेवारी बाप को दे दो, अर्थात अपना बोझ बाप को दे दो, तो स्वयं हल्के हो जाएंगे। बुद्धि से सरेंडर हो जाओ। अगर बुद्धि से सरेंडर होंगे तो और कोई बात बुद्धि में नहीं आएंगी। बस सब कुछ बाप का है, सब कुछ बाप में है, तो और कुछ रहा ही नहीं। सब कुछ बाबा का है और सब कुछ बाप में है। ये हो गया बुद्धि से सरेंडर होना। तो हो गए सभी बुद्धि से सरेंडर। कहे हाँ जी बाबा। डबल लाइट अर्थात संस्कार स्वभाव का भी बोझ नहीं, व्यर्थ संकल्प का भी बोझ नहीं। इसको कहा जाता है हल्का, क्योंकि व्यर्थ संकल्प जो है बोझ है, तो वो हमें नीचे ले आते हैं, और हल्का रहना है तो व्यर्थ संकल्प से मुक्त है। कोई व्यर्थ संकल्प मन में जो समझते अभी सुन रहे हैं परंतु कुछ भी व्यर्थ नहीं चल रहा, वो हाथ ऊपर करे। अच्छा, जितने हल्के होंगे उतना सहज उड़ती कला का अनुभव करेंगे। अगर योग में ज़रा भी मेहनत करनी पड़ती है तो ज़रूर कोई बोझ है, तो बाबा बाबा का आधार ले उड़ते रहो। सदा यही लक्ष्य याद रहे कि हम बाप समान बन रहे हैं। हाँ, ये लक्ष्य सदा हमारे सामने हो कि मुझे बाप समान बनना ही है। सभी ने रखा ये लक्ष्य अपने सामने? जिन्होंने रखा है हाथ ऊपर करे। तो जैसे बाप लाइट है वैसे डबल लाइट। औरों को देखते हो तो कमज़ोर होते हो। सी फादर, फॉलो फादर करो। उड़ती कला का श्रेष्ठ साधन सिर्फ एक शब्द है, सब कुछ तेरा। मेरा शब्द बदल तेरा कर दो। तेरा हूं तो आत्मा लाइट है, और जब सब कुछ तेरा है तो लाइट हल्के बन गए ना। जैसे शुरू शुरू में अभ्यास करते थे, चल रहे, लेकिन स्थिति ऐसी जो दूसरे समझते कि यह कोई लाइट जा रही है, उनको शरीर दिखाई नहीं देता था। इसी अभ्यास से हर प्रकार के पेपर में पास हुए। तो अभी जबकि समय बहुत खराब आ रहा है, तो डबल लाइट रहने का अभ्यास बढ़ाओ। दूसरों को सदैव आपका लाइट रूप दिखाई दे, यही सेफ्टी है। तो हमारे द्वारा दूसरों को हमारा लाइट रूप दिखाई दे, ये हमारे लिए भी सेफ्टी है। अंदर आवे और लाइट का किला दिखे। तो ऐसा सभी पुरुषार्थ कर रहे हैं ना? कहे हाँ जी बाबा।
जैसे लाइट के कनेक्शन से बड़ी बड़ी मशीनरी चलती है। आप सभी हर कर्म करते कनेक्शन के आधार से स्वयं भी डबल लाइट बन चलते रहो। जहाँ डबल लाइट की स्थिति है ना, वहाँ मेहनत और मुश्किल शब्द समाप्त हो जाता है। अपनेपन को समाप्त कर ट्रस्टीपन का भाव और ईश्वरीय सेवा की भावना हो तो डबल लाइट बन जाएँगे। हम्म, तो मैं और मेरापन समाप्त, सब कुछ बाबा का है। जैसे मशीनरी कितनी भी बड़ी हो लाइट से चलती है, तो ये देह रूपी मशीनरी को भी चलाने वाला कौन है? किसके साथ कनेक्शन रख के चलाना है? बाबा के साथ। तो प्रोडक्टिविटी बहुत अच्छी बढ़ेगी, है ना, कार्य करने की क्षमता भी बढ़ जाएगी और डबल लाइट होके करेंगे। हम्म, तो सभी ऐसे अपनी मशीनरी चलाने वाले हैं ना, कनेक्शन बाप के साथ रखकर कहे हाँ जी बाबा। कोई भी आपके समीप संपर्क में आवे तो महसूस करे कि यह रूहानी है, अलौकिक है। उनको आपका फरिश्ता रूप ही दिखाई दे। फरिश्ते सदा ऊंचे रहते हैं। फरिश्तों को चित्र रूप में भी दिखाएंगे तो पंख दिखाएंगे, क्योंकि उड़ते पंछी है। हम्म, तो स्थूल पंखों की जरूरत नहीं है, परंतु सूक्ष्म में इतने हल्के रहे कि हम उड़ते चले फरिश्ते के समान। इसीलिए हमारा यादगार वहाँ पंख बता दिए है। तो सब ऐसे ही उड़ने और उड़ाने वाले हैं ना, कहें हाँ जी बाबा। सदा खुशी में झूलने वाले, सर्व के विघ्न हर्ता व सर्व की मुश्किल को सहज करने वाले तब बनेंगे जब संकल्पों में दृढ़ता होगी और स्थिति में डबल लाइट होंगे। तो संकल्पों में दृढ़ता है, जो लक्ष्य रखा है उसे प्राप्त करने के लिए हंड्रेड परसेंट जो समझते हैं कि हम पूरी तरह से कमिटेड है, दृढ़ है, वो हाथ ऊपर करें। अच्छा, मेरा कुछ नहीं, सब कुछ बाप का है। जब बोझ अपने ऊपर रखते हो तब सब प्रकार के विघ्न आते हैं। मेरा नहीं तो निर्विघ्न। सदा अपने को डबल लाइट समझकर सेवा करते चलो। जितना सेवा में हल्कापन होगा उतना सहज उड़ेंगे, उड़ाएंगे। डबल लाइट बन सेवा करना, याद में रहकर सेवा करना, यही सफलता का आधार है। तो सभी बाबा की याद में डबल लाइट हो सेवा करते हैं तो सफलता सहज प्राप्त हो जाती है। हम्म, सभी ऐसे ही करते हैं ना, कहें हाँ जी बाबा। जिम्मेवारी को निभाना यह भी आवश्यक है, लेकिन जितनी बड़ी जिम्मेवारी उतना ही डबल लाइट। जिम्मेवारी निभाते हुए जिम्मेवारी के बोझ से न्यारे रहो, इसको कहते हैं बाप का प्यारा।
घबराओ नहीं, क्या करूं, बहुत जिम्मेवारी है, यह करूँ वा नहीं, यह तो बड़ा मुश्किल है। ये सब क्वेश्चंस या जो हाँ बाबा के पास में अर्जी डाल देते कि पता नहीं कर पाऊंगा या नहीं, यह महसूसता अर्थात बोझ है। तो बोझ से तो घिरे हुए नहीं है ना कोई भी। डबल लाइट अर्थात इस बोझ से भी न्यारा, हम्म, सोचने से भी न्यारा कि क्या करूं, कैसे करूं, सब बाबा को जिम्मेवारी दे दी है तो बस हमें केवल करते जाना है। कोई भी जिम्मेवारी के कर्म की हलचल का बोझ न हो। जितना बाबा को साथ रखेंगे, बाबा को सौंप के उसकी श्रीमत प्रमाण कार्य करते चलेंगे तो कितनी भी बड़ी जिम्मेवारी हो, जिम्मेवारी उठाते भी हल्कापन होगा, बोझ मुक्त होंगे। सभी ऐसे स्वयं को बोझ मुक्त हल्का समझते हैं ना? कहे हाँ जी बाबा। सदा डबल लाइट स्थिति में रहने वाले निश्चय बुद्धि निश्चिंत होंगे, उड़ती कला में रहेंगे। उड़ती कला अर्थात ऊंचे से ऊंची स्थिति। उनके बुद्धि रूपी पांव धरनी पर नहीं, धरनी अर्थात देहभान से ऊपर। जो देहभान की धरनी से ऊपर रहते वह सदा फरिश्ते है। चेक करें, हम देहभान की धरनी से ऊपर है ना, धरनी से ऊपर, फर्श से ऊपर अर्श निवासी अर्थात फरिश्ते। तो सभी ऐसे है ना? कहे हाँ जी बाबा। अब डबल लाइट बन दिव्य बुद्धि रूपी विमान द्वारा सबसे ऊंची चोटी की स्थिति में स्थित हो विश्व की सर्व आत्माओं के लिए लाइट और माइट की शुभ भावना और शुभ कामना के सहयोग की लहर फैलाओ। केवल स्व कल्याणी तो नहीं होंगे ना डबल लाइट, विश्व कल्याणी है। तो मेरी ऊंची स्थिति से सारे विश्व को लाइट और माइट फैले, ये बार बार हमें अनुभव करना है। इस विमान में बाप दादा की रिफाइन श्रेष्ठ मत का साधन हो, उसमें जरा भी मनमत परमत का किचड़ा न हो। कितनी सूक्ष्म बात बाबा ने कही कि सूक्ष्म विमान में बाबा के पास उड़ चलते हैं, सारे विश्व पर बेहद में शुभ भावना शुभकामना के वाइब्रेशंस अर्थात लाइट को फैलाते हैं, तब पूरा श्रीमत पर चलकर जरा भी मनमत या परमत का किचड़ा न हो उसमें, तब सफलता प्राप्त होगी। तो ऐसे ही है ना सभी श्रीमत पर चलने वाले, हाथ ऊपर करे जो अपने आप को ऐसे समझते हैं। सदा इस स्मृति से डबल लाइट रहो कि मैं हूं ही बिंदु, बिंदु में कोई बोझ नहीं है ना। बिंदु तो बिल्कुल डॉट हल्का होता है ना, लाइट होता है। आंखों के बीच में देखो तो बिंदु ही दिखाई दे। ये प्रैक्टिस हमें करनी है। कोई भी चाहे स्थूल कार्य करते हैं ना, चाहे घर पे चाहे बाहर कार्य व्यवहार में आते हैं, जिस किसी के भी कनेक्शन में आते हैं, सेवा के साथी है तो उनको देखते हुए उस शरीर को न देखे, परंतु भ्रुकुटी के बीच में चमकते हुए अजब सितारे को अर्थात आत्मा को देखे। तो सभी ऐसे बिंदु को देखेंगे हम्म, आज सारा दिन विशेष अटेंशन रखना। तो फिर धीरे धीरे जब भी स्टार्टिंग में कोई चीज़ करनी होती है तो विशेष अटेंशन देना पड़ता है, फिर वो नेचुरल हैबिट हो जाती है। तो देंगे ना विशेष अटेंशन बिंदु को देखने का, हर एक के मस्तक में बिंदु दिखाई दे। जो समझते हैं हम अटेंशन देंगे, हाथ ऊपर करें। अच्छा तो बिंदु में तो कोई बोझ नहीं होता ना, आंखों के बीच में देखो तो बिंदु ही बिंदु ही दिखता है, है ना। बिंदु न हो तो आंख होते भी देख नहीं सकते। आत्मा है शरीर में तभी तो देख सक रहे, अगर आत्मा निकल जाए तो आंख होते हुए भी देख सकेंगे। तो सदा इसी स्वरूप की स्मृति में रख उड़ती कला का अनुभव करो। हाँ, तो सदा इस स्मृति को, को अपने स्वरूप में लेकर आएंगे कि मैं डबल लाइट हूँ और हर एक को बिंदु रूप में देख रहा हूँ। अच्छा, अगली है, सेवा में स्वयं को निमित्त समझकर डबल लाइट रहना, यह भी भाग्य है, क्योंकि किसी भी प्रकार का बोझ खुशी की अनुभूति सदा नहीं कराएगा। जितना अपने को डबल लाइट अनुभव करेंगे उतना भाग्य पदम गुना बढ़ता जाएगा। तो हर कोई यही चाहता है ना कि हमें पद्मा पदम गुना भाग्य प्राप्त हो। तो उसके लिए बाबा ने सहज पुरुषार्थ भी बताया, सेवा में स्वयं को निमित्त समझकर चले। करावनहार बाबा मेरे द्वारा करा रहा है तो ये मेरा भाग्य है, क्योंकि मैं नहीं करूंगा तो कोई और कर लेगा, तो उसका भाग्य बन जाएगा। तो बाबा मुझे इतना श्रेष्ठ भाग्य दे रहा है तो मुझे बहानेबाजी करनी चाहिए या हाँ जी का पाठ करना चाहिए? इधर कुछ कहना भी न पड़े, बाबा मुरली में इतनी श्रीमत देता है, हमें खुद को समझ में आता है। तो सेवा के लिए हम स्वयं ऑफर करें तो किसी भी प्रकार के बोझ से मुक्त हो जाएंगे। सेवा का इंस्टेंट फल है ना खुशी, तो सभी ऐसी खुशी का भी अनुभव करेंगे, है ना। सभी खुशी का अनुभव कर रहे हैं ना, कहे हाँ जी बाबा। अच्छा, आज का आखिरी पॉइंट है, करण करावनहार बाप है, कराने वाला सब कुछ करा रहा है, मैं निमित्त करणहार बनकर कर रहा हूँ। इस स्मृति से कर्तापन के भान को समाप्त कर न्यारे और प्यारे बनो। सब बोझ बाप के आगे समर्पित कर अपने अनादि स्वरूप की स्मृति से अनादि स्वभाव संस्कार धारण कर डबल लाइट स्थिति का अनुभव करो। कितनी गुह्य और डीप पॉइंट है। सब कुछ करण करावनहार बाप को सौंप दिया तो सदा कर्तापन के भान से भी मुक्त हो जाएंगे ना।
बाबा करा रहा है, मैं न्यारा और प्यारा हूँ। तो सब कुछ बाप के आगे हमने बोझ समर्पित कर दिया और अपने अनादि आत्मिक स्वरूप में स्थित हो गए। तो जितना अनादि आत्मिक स्मृति में स्थित होंगे, उतना ही हमारे अनादि स्वभाव संस्कार इमर्ज होंगे और इससे सहज रूप से डबल लाइट स्वरूप की अनुभूति बढ़ते जाएगी। आत्मा के सतोगुणी जो सातों गुण हैं वो इमर्ज रूप में रहेंगे, जिससे आत्मा स्वयं को भरपूर महसूस करेगी, हल्का और लाइट अनुभव करेगी। तो इस डबल लाइट स्थिति को बार बार प्रैक्टिस करते रहे और इसे अपने पुरुषार्थ को इस स्थिति से तीव्र करते चले। समय की भी यही पुकार है ना, अभी तीव्र पुरुषार्थ करना है, कोई बहानेबाजी नहीं। ऐसे हम सभी डबल लाइट स्थिति का अनुभव करेंगे और रात्रि सोने से पहले भी बाबा के पास में लेटर लिखकर यदि कोई चीज़ बोझ वाली हो रही है, कोई बात का बोझ है, तो बाबा को लिखकर सौंप देंगे और डबल लाइट हो जाएंगे। करेंगे ना सभी ऐसे, लिखेंगे ना बाबा को लेटर, यदि कोई बोझ है उसमें तो लेटर, हाँ, स्थिति में कोई बोझ लगता है, मन में कोई बोझ लगता है, लिखेंगे सभी लेटर। हम्म, कहें हाँ जी बाबा। अच्छा, ओम शांति। कल सुबह मिलेंगे अमृत वेला लाइव चार बजे योग भोग पानी चार्जिंग और मुरली के लिए, और रात्रि क्लास पौने नौ बजे परमात्म शिक्षाएं या यूँ कहो हमारा तीव्र पुरुषार्थ या तीव्र वेग पुरुषार्थ का बढ़ाने के लिए रात्रि क्लास करेंगे। अच्छा, शुभ रात्रि, ओम शांति।